आप सब का स्वागत है अमरुजारा.com में मैं इसमेर कॉलकता में हूँ और मेरे साथ है आज फॉरेंसिक एक्सपर्ट डॉक्टर अरिंदम चक्रवर्थी जिनके पास करीब करीब तीन हजार से ज्यादा पोश्माटम करने का अलवब है बरिश्ट डॉक्टर है आज उन से बात करते हैं और जानते हैं कि आर्जिकल मेडिकल कॉलेज में जो कुछ भी हुआ वो उसको कैसे देखते हैं और इस बारे उनकी क्या रहा है लक्षा आपका बहुत-बहुत स्वार है तेंक यू कोई सुना, कभी नहीं देखा कै ये बूटल है? शार्टिनली बूटल निश्शीत रूप में ये बूटल है हम लोग बोलते है कि ये हिनास क्राइम होता है इसको बोलता है, बहुता है जिसाई फॉरहिंसी के एक्सपोर्ट हैं है या एक शराबी एक 30 साल की डॉक्टर के साथ इस तरह के घड़ना अकिरा कर सकता है? कर तो सकता है लेकिन वो जो एक यंग लेडी है उसके साथ कोई करने के लिए जाए तो वो क्या चुप नहीं करके तो रहेंगे वो तो फाइट करने का कशिश करेंगे और इसा ही किया तो हम लोग तो पता नहीं क्या क्या इंजूरी है कुछ रिपोर्ट अप लोग हमें दिखाया है वो सोशल मीडिया में घुम रहे हैं हमें पता नहीं कि ये साथ है क्या गलत है क्या फेक है हमें नहीं पता है लेकिन इतने सारी इंजूरी ऐसाही नहीं हो सकता, इसको ऐसाही मलूम होता है कि पॉसिबिलीटी है, there is possibility that the asylum, number of asylum is more than one, एक से जदा आतोताई उधर रहने का शंभा बना है. तो सुभे से लेके साम तक, वहाँ पर आप मानते हैं कि किस तरह के evidence के साथ छेह खानी होई होई है? कि सब कुछ collection हुआ, और उसके बाद जब post-mortem के लिए डॉक्टर लोग को पास body भेजा गया, जब post-mortem हुआ, उधर से भी कुछ, जो sample लेना है, investigation के लिए, further investigation के लिए, forensic investigation के लिए, और लिया था, SI system है, SI हमें काम करते है, procedure और SI होता है, तो हमें सोचा है कि ये तो ठीक ही है, और जो लिया, उसको जल्दबाजिस से जरूर जरूर उसको investigation करना चाहिए, करके, जो evidence को establish करना है, जिसका शरीर से वही सब निकला, तो उनको सार, हमें आपको एक example देते है, suppose we have got some blood, blood clot there, and if I get the blood clot, we have to match it with the suspected assailant. If it does matches, then we can say there is a possibility that that person was present at that time. After that, we have to match the DNA. So, if that also matches, then we can say there is a high chance that this person is involved in that incident. That is the procedure, यही तरीका है, ऐसे ही काम करना है. Sir, यह बताए कि कितनी देल के अंदर अदर उस जगर को restricted कर देना चाहिए, जहां पे घटना होती है? जब कोई खबर आए, और अथरिटी का ऐसे ही काम होना चाहिए, कि उसको टोटल लॉक एंड की में ले जाए, ले जाना है. इसके बाद only police वालो और जो forensic science laboratory के expert, वही लोग चाहिए, वही लोग के इलावा और दूसरा किसी को वही जाएगा में जाना नहीं देना चाहिए था. तो लेकिन यहां तो ऐसा नहीं हुआ बताते हैं? ऐसे सुना है, जो अखबर में लिखा है, उधर से हम देखा, सुना, कि ऐसा बोल रहा है, लेकिन किया हुआ वो तो हमें नहीं थे, हम कैसे मलूम किया हुआ, लेकिन यह होना नहीं था. लेकिन सर, आप एक कोश्मार्टम अपने इतने तीन हजाब के आसपा स्पोर्टमार्टम के और इस तरह की ख़टनाओं के देखिए, तो यह जो इंजिरीज बताते हैं, जो इंटरनल जो है, 9 और बार 16, मैं फिर वहीं सवाल पूछा चाहता हूँ कि इतना जो इंजिरी है, वो एक आदमी कर सकता है? करना जो जो है, मैं जो कहता है, झालो ajudने सिंगल अंफ मुथ कर mistake. यह जो कर दा आप समय के आप आप सब्यूंत सर्चाहर, इन बता सब्रेएंवास थे स्पेटरेंग स्प्व्छा जो नोख जो एक आप मैंने को. हुआ है इस बच्ची के साथ जो हुआ है जुनियर डॉक्र के साथ जो कुछ हुआ है उसको देखके आप एज एक कोश्मार्टम जो फॉरंसिक एक्सपर्ट हैं वो क्या लगता है आपके दिमा में फर्स्ट ओपिनियम क्या आया है हाव मेनी पीपल वस दिया है यह हमें अभी माच करना होगा इन्वेस्टिकेशन करना होगा उसको कोई कोई थे एक को पकरा गया उसके से और दूसरा कोन है तिसरा कोन है इसको पकरना है पहले उसके बाद जो संपल उधर मिला उस संपल से मैच करना है यह संपल से मिल रहा है क्या मिल नहीं रहा है इसको करना है इसको जितने टाइम चला जाता है we are delaying and we will miss some evidences some evidences will be lost if we delay सर आपको लगता है कि इसमें पुलिस और प्रसासन जो है उसने डिले किया डिले तो हो रहा है लेकिन ये हमें क्योंकि एक अदमी को हम पकरा गया उसके बाद हमें सोचा कि बहुत जल्दी बाकी जो सारे जो अदमी इसमें इंवर्ड है क्या नहीं है हमें पता चल जाएगा लेकिन अभी तक तो इसा नहीं देख रहा है एक एजनसी से दुसरा को एजनसी का पास गया दुसरा एजनसी इंवेस्टिगेशन कर रहा है चल रहा है लेकिन अभी तक फर्दर कुछ प्रोग्रेस तो हमें नहीं देख सकता है आज बंगाल सरकार को सुप्रीम कोर्ट ने लताडा है उनकी कारिश से लेके पर आप क्या कहना चाहिए ये तो सुप्रीम कोर्ट जो बोल सकता है मैं नहीं बोल सकता हूँ लेकिन हमें ऐसा ही मेरा मांग है कि बहुत जल्दी इंवेस्टिकेशन को खतम करना होगा उसके बाद वो जो शंपल है उस संपल को मैच करना परेगा इसस को पक्रदा गया होगा उसके साथ मैच करना होगा ये सी हमें उनको कोई punishment देना यह असान हो जाएगा CBA judge में अभी तक तो कोई दूसरे आदमी को कुछ नहीं पकरा और जिसको पकरा हमें नहीं पता है क्या उसका कोई जो matching जो हमें जो अपको बुला कोई matching किया क्या नहीं किया हमें अभी तक पता नहीं है सो एह कोई बात बाहर आए हमें जान सके तब हम बुलेगा की अच्छा होता है How long time will it take? I don't know. How long will it take to know all these things? If we can know that yes, some solution has come to the case and in this way it has been done. Actually, reconstruction is done. Reconstruction of the incident is usually done by the investigating agency. If it is properly done then we can say yes, it is moving in the right way. Sir, आपको लगता है कि इसमें कोई न कोई राजनीती हो रही है क्योंकि Supreme Court और दुसी जांस एजन्सियां और जो इविता के मातापिता उनने कहा कि उनको लाश देखने को आगा कि उनकी हत्यावान नहीं हुई राजनीती इस टाइप ओफ इंसिडेंट कोई साथ तो होगा ही हमारा देश में तो सब कुछ में ही पॉलिटिक्स आजेते है आएगा लेकिन पॉलिटिक्स का इलावा इधार आउर कूछ है इधार हिमानीटी इतने एक पैइनफुल इंसिडेंट बहुत दुख जनक इंसिडेंट हुआ वो तो हमें सब कोई बहुत दूख है मन में जह ऐसा हुआ कलकत्ता में हुआ जिधर हम लोग काम करते थे होई इंस्टिटूशन में मैं भी थे पिछली कुछ साल पहले मैं भी काम किया तो हमें खेद है कि ऐसा कोई घटना हुआ हुआ लेकिन तो जल्दी जितने जल्दी हमें कोई solution मिले कोई जो अपराथी जो है पकर गया हमें ऐसे ही सोचेगा कि कुछ तो हुआ दुसरे कोई अजमी ऐसे कोई काम करने का पहले दोवारा सोचेंगे कि क्या करेगा या क्योंकि पकर जाएगा punishment हो जाएगा ये जल्दी करना चाह एक ड्यूटी के टाइम में तो कम से कम तीन डॉक्टर एक जूनियर डॉक्टर भी होगा वहाँ पे नर्सीज भी होगी वहाँ पे मरेज भी होगी ऐसा क्या हुआ कि किसी ने उसकी आवास तक नहीं सुनी और इतनी बड़ी घर्टना होगी ये तो बहुत ही स्ट्रेंज बा हम जो करते हैं उसके इलावा एक दो आदमी जा सकते है तो जो मरीज है उनका घरवालो होगा मरीज होगा इससे इलावा तो कोई नहीं जा सकता है लेकिन बहार से कोई आए अंदर घुज गए इतने सारी काम किया दिश्कर्म किया इसके बाद फिन चले गए कैसे हुआ हमें भी भी बहुत, I'm very much surprised to see. इस सर्प्राइज को हम कैसे देखे हैं? इस सर्प्राइज को कोई security लेक तो थे हैं, security को कोई लेक तो थे हैं. लेकिन सर, जो मेरा एक सवाल यह है, कि वहां पे four doctors भी होंगे, तो जब duty बदलती होगी, सुभे, तो उस समय तो उसको ढूंडा गया होगा, तो उसको क्यों नहीं ढूंडा गया है, उस junior doctor को duty बदलते समय तो ढूंडा चाहिए ना, कि duty over होगया, उससे लोग उसको take over कर रहे हैं, उस समय उनको नहीं ढूंडा गया? यह तो होना चाहिए था, क्यों नहीं होगा, उनका department का आत्मी बोल सकेगा, उनको तो पुछ ताच करना पड़ेगा यह जनने के लिए, क्या हुआ क्यों नहीं हुआ, क्यों पता नहीं लगाया कहा गया, कहा गया, तो क्या इसमें आपको को डालने काला लगता है? यह तो सही नहीं हुआ यह काम, जो आप पुस्ते हैं, सब कोई तो एई साही, कोई सब्स्पीशास about any conspiracy, anything, everything should come out after proper investigation and it should be done quickly, first. तो ये थे डॉक्टर अरंदम चक्रवर्थी जिन्हों ने बताया कि उनका जो अनुभव है वो अनुभव कहता है कि भले ही इस मामले में अब तक एक इंसान के ग्रिफतार किये जाने की बात है लेकिन उनका अनुभव तीन हजार से ज़्यादा पोस्ट मार्टम 25 से ज़्यादा चोड के निशान को देखने के बाद वो ये कहते हैं कि ये एक आदमी के बस की बात नहीं है लेकिन ये सब कुछ जांस का विशय है और अन्सिक एविडेंस को जिस तरह से रखा जाना दिये था रिजर्व किया जाना दिये था उसको रखा गया है या नहीं गया है ये ज़्यांस का विशय है उन्होंने कहा कि ये एक दुखत घटना है और जांस के बाद ही इसके नदीजे तक पहुँचेंगे अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें